उडिशा के पुरी में भगवान सूरे को समर्पेद ये है कोणार्क मंदिर कोणार्क शब्द कोण और अर्क शब्दों से मिलकर बना है कोण यानि कोणा या किनारा और अर्क का अर्थ है सूरे इसका मतलब हुआ सूरे का किनारा उडिशा राज्ये में ये एक लौता ऐसा इतिहासिक समार्क है जिसे 1984 में युनेसको वोल्ड हेरिटेज साइट में शामिल किया गया मंदिर के घहरे रंग के लिए इसे काला पगोडा भी कहा जाता है इतिहासकार मानते हैं कि ये मंदिर 750 से भी ज्यादा साल पुराना है जिसका निर्मान 1250 इस्वी में गंगवंच के राजा नरसिंग देव प्रथम द्वारा कराया गया था अबुल फजल ने आइने अगबरी में लिखा है कि राजा नरसिंग देव ने 12 सालों के पूरे राजस्व को मंदिर के निर्मान में ही लगा दिया था इस मंदिर को पूर्व दिशा की ओर ऐसे बनाया गया है कि सूरज की पहली किरण सीधे मंदिर के प्रवेश पर ही गिरती है कलिंग शैली में निर्मित इस मंदिर की सनरचना रत के आगार की है इस रत में कुल बारा जोड़ी पहिये हैं एक पहिये का डायामीटर लगभग 3 मीटर का है ये पहिये मंदिर के मुख्याकर्शन का केंद्र हैं क्यूंकि ये पहिये घड़ी की तरह समय बताने का काम करते हैं इसलिए इन पहियों को धूब घड़ी भी कहा जाता है इन पहियों को आप इंडिन करंसीस पर भी देख सकते हैं इसके साथ ही इस रत में साथ घोड़े भी हैं जिनको सब्ता के साथ दिनों का प्रतीक माना जाता है प्रवेश द्वार पर एक और चीज है जो सब का ध्यान आकरशित करती है और वो है द्वार के दोनों तरफ बनी ये मूर्तियां इन मूर्तियों में सिंग के नीचे हाथी है और हाथी के नीचे मानव शरीर है इन मूर्तियों के सरिये मानव जीवन की समस्याओं को अनोखे तरीके से पेश किया गया है यहां सिंग गर्व का प्रतीक है जबकि हाथी संपत्ती का यहां ये बताने की कोशिश की गई है की गर्व और संपत्ती मानव का विनाश कर देते हैं माना जाता है कि मंदिर का निर्मान समुद्र के किनारे किया गया था लेकिन पिछली आठ शताब्दियों में समुद्र से इसकी दूरी बढ़ती चली गई कहा जाता है इसके लगभग दो किलोमीटर उत्तर में चंद्रभागा नाम की नदी भी बहा करती थी जो अब विलुप्त हो गई है नदी के वहां होने को भी प्रमानित किया जा चुका है मंदिर से जुड़ी एक किम वदंती है कि इसके निर्मान में 1200 कुशल शिल्पियों ने 12 साल तक लगातार काम किया लेकिन निर्मान कार्रे को पूरा नहीं कर पाए मुख्य आंकिटेक्ट विसु मुहराना के बेटे धर्मपदा ने मंदिर के निर्मान को पूरा किया लेकिन मंदिर के पूरा होने पर उसने चंद्रभागा नदी में कूथ कर जान दे दी कुणार्क मंदिर के बारे में एक रोचक तथे है कि मंदिर के पत्थरों को आपस में जोडने के लिए लोहे की चादरों और चुंबकों का इस्तिमाल किया गया था साथ ही मुख्य मंदिर की चोटी में 52 टंच चुंबी की ये लोहे को भी लगाया गया था इन विविद चुम्बकों के अनोखे समायोजन के कारण से ही मंदिर में भगवान सूरे की मूर्ती हवा में जूलती थी बताया जाता है कि पूर्त गाली नाविकों ने इस चुम्बक को मंदिर से निकाल लिया क्योंकि इस चुम्बक के कारण नौका चालन में कठिनाई होती थी इस मंदिर के बारे में रबिंद्रनाथ टैगोर ने कहा था Here the language of stone surpasses the language of man यहां आने के बाद ये कथन एकदम सही लगता है इतिहास और जबरदस्त नकाशी के शौकीन पर रटकों के अलावा यहां उनके लिए भी बहुत कुछ है जो यात्रा में कुछ खास और रोचक की तलाश करते हैं साथ ही आप चाहें तो यहां होने वाले कुणार्क डान्स फेस्टेवल का भी लुथ्व दिसंबर के महीने में आकर उठा सकते हैं